अस्सलामुअलैकुम viewers, welcome to my channel. Viewers, एक नई वीडियो के साथ फिर से खुश आमदीद। इस वीडियो में मैं फिर से आप लोगों के लिए छः बेहतरीन टिप्स लेकर आई हूँ जो आप लोगों के बहुत ज़्यादा काम आने वाले हैं। चलते हैं टिप नंबर वन की तरफ। देखिए, हम लोग इस तरह की बॉटल में कोई भी ऑयल रख देते हैं, जैसे कि मैंने सरसों का ऑयल मैंने इसमें रखा हुआ है। जब हम सर पर ये ऑयल लगाने के लिए कैप खोलते हैं तो छोटे बच्चे होते हैं घर में, वो कैप ले जाते हैं या बोतल को गिरा देते हैं। तो देखिए, इस तरह की खाली जो स्प्रे की बॉटल्स होती है वो आप लोग फेंका मत करें, क्योंकि ये हमारे बहुत ही ज़्यादा काम आने वाली है। जैसे कि मैंने स्प्रे की बॉटल में ऑयल मैंने डाल के रखा हुआ है, तो ये इजीली स्प्रे करके मैं ऑयलिंग बालों में कर लेती हूँ। तो अगर आप लोग इसका कैप टाइट करके लगा दोगे तो बच्चे बिल्कुल भी इसको नहीं गिरा पाएंगे। टिप नंबर टू देखिए, हमारे घरों में इस तरह की शैम्पू की जो बॉटल्स होती है खाली, वो जमा होती रहती है। तो आप लोग एक दो बॉटल को संभाल कर रख दिया करो, या जितने भी आपके घर में वॉशरूम हो उतनी बॉटल्स को आप लोग संभाल कर रख लिया करो, क्योंकि ये बॉटल्स हमारे बहुत ही ज़्यादा काम आने वाली है। मैंने ये किया है कि एक मैंने शैम्पू की न्यू बॉटल ले ली जिसमें शैम्पू था और दूसरा खाली था, और दूसरे में मैंने हाफ़ फिल कर लिया है शैम्पू। और हाफ़ मैं फ़िल क्यों कर रही हूँ, क्योंकि मुझे इसमें पानी भी शामिल करना है। मैंने हाफ़ शैम्पू दूसरी खाली बॉटल में फ़िल करने के बाद इसमें थ्री टेबल स्पून के बराबर मैंने पानी शामिल कर लिया है। या अगर आप लोगों को लग रहा हो कि क्योंकि आजकल सर्दियाँ हैं तो शैम्पू जो है वो जम कर थोड़ा गाढ़ा हो जाता है और निकलने में मुश्किल होता है, तो आप थोड़ा सा पानी और डाल दो और कैप लगा के अच्छे से शामिल मिक्स कर दो। इस तरह से क्या होता है कि शैम्पू थोड़ा डाइल्यूट हो जाता है और हमें बालों में जब हम अप्लाई करते हैं तो ईज़िली अप्लाई भी हो जाता है और हमारी जो बालों की स्किन होती है उस पर खुश्की भी नहीं बनती और हमारे दो मुँहे बाल भी नहीं बनते। तो ये बहुत ही अच्छी एक टिप है। चलते हैं टिप नंबर थ्री की तरफ। क्या आप लोग इस तरह खाली ट्यूब टूथपेस्ट की फेंक देते हैं? तो इसको बिल्कुल भी फेंका मत करें, क्योंकि देखिए ये भी हमारे बहुत ज़्यादा काम आने वाले हैं। तो ये देखिए, मैं इस तरह से इसको एक एक तरफ जमा कर लूँगी और टूथब्रश के ऊपर निकाल लूँगी। तो ये देखिए, आप लोग देखकर हैरान रह जाएंगे कि ये भी हमारे इतने ज़्यादा काम आ सकती है। तो देखिए, इस तरह से मैंने इसको निकाल लिया है और अब मेरे ये क्या काम आने वाले हैं। तो ख़वातीन देखकर तो बिल्कुल दंग रह जाएंगी कि ये भी हमारे बहुत ज़्यादा काम आने वाली है। तो देखिए, ये हमारा जो मेरे घर पे ये विंडो है, तो ये विंडो पेन जो है यहाँ पर बच्चों ने क्रेयॉन कलर जो होते हैं वो यहाँ पर मार्किंग कर दी थी उसकी। देखिए मार्क्स है ये क्रेयॉन के, तो ये बहुत ही मुश्किल से रिमूव होते हैं। तो मैंने क्या किया, जो मैंने टूथपेस्ट ब्रश के ऊपर अप्लाई कर दिया था उसको मैंने यहाँ पे अच्छे से ब्रश करके, ये देखिए हल्के हल्के हाथों से इस पर ब्रश करना है। तो थोड़ी देर बाद देखिएगा ये जो क्रेयॉन्स के मार्क्स हैं ये बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे और जो दीवार गंदी हो रही है ये भी साफ़ सुथरी हो जाएगी। तो देखिए इस तरह से देखिए मुझे आहिस्ता आहिस्ता रब करना है इसको, बहुत ज़्यादा आपने रब नहीं करना है, मतलब फास्ट फास्ट नहीं करना, हल्के हल्के हाथों से रब करना है।
और ये देखें ये देखें आहिस्ता आहिस्ता ये सारे मार्क्स जो है यहाँ से साफ़ हो रहे हैं। तो ये देखिए हम एक गीला कपड़ा ले लेंगे और इससे मैं इस जगह को साफ़ कर दूँगी। तो ये आप लोग देख सकते हो कि ये जो दीवार थी, मतलब कि जो भी विंडो पेन वाली जगह है, ये देखें ये कितनी साफ़ हो चुकी है। इसी तरह मैं और भी मज़ीद इसी सेम इसी प्रोसीजर से साफ़ करूँगी। तो ये देखें, तो इस तरह के खाली जो टूथ पेस्ट की जो ट्यूब होती है इसको भी आप लोग फेंका मत करें, क्योंकि ये भी हमारे बहुत ज़्यादा काम आ रहे हैं, जैसे कि मैंने आप लोगों को ये वीडियो में टिप दिखाई है। उम्मीद करती हूँ कि मेरी ये टिप भी आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी। चलते हैं टिप नंबर फोर की तरफ। सर्दियों में हम लोग शहद बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, बड़े हो या बच्चे हो या बूढ़े हो, हर कोई शहद यूज़ करता है। लेकिन हम शहद की प्योरिटी कैसे चेक करेंगे कि ये प्योर है, ये ओरिजिनल है? तो देखिए मैंने एक गिलास ले लिया है और उसमें मैं नीम गर्म पानी डाल दूँगी। हाफ़ ग्लास में पानी इसमें शामिल कर लूँगी और मैं इसमें एक खाने के चमचे बराबर जितना शहद ऐड कर दूँगी। मैं इसको मिक्स नहीं करूँगी, चमचे में डालकर मैंने बस ग्लास में स्पून को छोड़ दिया है पानी के अंदर। इसको हिलाना नहीं है चमचे को। और हमें थोड़ी देर बाद हम इसको देखेंगे कि इसमें क्या हुआ है। तो देखिए ये शहद जो है बिल्कुल भी मिक्स नहीं हुआ है नीम गर्म पानी में। ये जैसे मैंने चम्मच में डाला था, चम्मच से गिरता हुआ ये बिल्कुल सरफेस पे बैठ गया है, ये बिल्कुल भी पानी में हल नहीं हुआ। तो यही इसी से पता चल जाता है कि ये शहद प्योर है। टिप नंबर फाइव ये है कि सर्दियों में हम अंडे भी बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, बॉयल करके भी हम लोग बहुत ज़्यादा खाते हैं, बच्चे हों या बड़े हों। तो लेकिन कभी कभार क्या होता है कि मार्केट से जब जब हम अंडे लेकर आते हैं तो वो अंदर से ख़राब भी होते हैं, लेकिन हमें पता नहीं चलता। तो हम इसको कैसे पता करेंगे कि मैंने एक छोटी बॉल ले ले या पतीली ले ले, इसमें मैंने पानी डाल दिया है, नॉर्मल नल का पानी है, और इसमें मैं ये अंडे डाल दूँगी। तीन अंडे लिए मैंने और तीनों मैं इस पानी में रख दूँगी। तो जो अंडा सरफेस से ऊपर आ जाए, मतलब कि सतह से ऊपर आ जाए, मीन्स कि वो हल्का है अंडा और वो अंडा अंदर से ख़राब होगा। तो इस तरह से आप लोग पहचान कर सकते हैं कि सही और ख़राब अंडा कौन सा है। मेरी टिप नंबर सिक्स आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। तो ये देखिए मैं इस तरह की हांडी ख़रीद के ले आई थी, लेकिन मैं फ़र्स्ट टाइम मैंने बाय किया था तो मुझे नहीं पता था कि इसको कैसे इस्तेमाल करना है और सबसे पहले क्या करते हैं। तो मुझे ए, किसी ने यही बताया कि इसको सबसे पहले आपने सीजनिंग करनी है। सीजनिंग क्या चीज़ होती है कि आपने इसको 24 घंटों के लिए पानी में डिप करके छोड़ देना है। इसके साथ मैंने इसका ढक्कन भी लिया था। तो मैंने दोनों चीज़ों को क्या किया था, एक आप बड़ा पतीला ले लें या कोई बाल्टी ले लें, उसको पाक कर लें अच्छे से, फिर उसमें पाक पानी भर के इस हांडी को उस और ढक्कन को उस पानी में डिप करके छोड़ दें। मैंने भी यही किया, मैंने पूरे 24 घंटे के लिए इसको पानी में डिप करके छोड़ दिया। तो देखिए मैंने इस तरह से किया था, जैसे मैं ये पतीले में मैंने पानी भर लिया है और इसमें अब अब मैं ये हांडी डालकर छोड़ दूँगी। जब आप लोग ये हांडी पानी में डालोगे तो इसमें से बबल्स बनेंगे, बहुत बारीक बारीक से इसमें से बबल्स बनने लगेंगे और आवाज़ें भी आने लग जाएंगी।
तो आप लोग परेशान नहीं होइएगा, आवाज़ें आना नॉर्मल है, क्योंकि मिट्टी मिट्टी की हांडी है तो ये अपने अंदर पानी को जज़्ब करता है। तो इस तरह से आप लोगों ने छोड़ देना है इसको चौबीस घंटों के लिए या तीन दिन के लिए, मर्ज़ी आपकी दो दिन के तीन दिन के लिए, लेकिन चौबीस घंटे लाजमी है। तो उसके बाद क्या करना है, निकालने के बाद इसको इस तरह से ये जो स्क्रबर होता है इससे आप लोगों ने इसको साफ़ कर लेना है। इसके ऊपर जो भी बारीक बारीक मिट्टी होगी वो साफ़ हो जाएगा। आप लोगों ने इसको किसी साबुन से या किसी तार से, स्टील वूल से नहीं धोना, क्योंकि ये साबुन के जायक, जो साबुन की जो स्मेल होती है उसको भी जज़्ब कर लेगा अपने अंदर। उसके बाद क्या करना है, आपने इसको धूप में अच्छे से ड्राई कर लेना है और इसके बाद इसमें ऑयलिंग करनी है। इस तरह से देखिए, इस तरह के ब्रश ले लें या, या कोई भी कपड़ा ले लें, उसमें ऑयल लगा के अंदर बाहर से अच्छे से ऑयलिंग करके दो से तीन बार आप लोगों ने ऑयलिंग करनी है, क्योंकि जैसे ही आप लोग फर्स्ट टाइम इस पर ऑयलिंग करोगे तो ये जज़्ब कर लेगा, बिल्कुल खुश्क हो जाएगा। फिर से आप लोगों ने ऑयलिंग करनी है, फिर दो से तीन दफ़ा आप लोग इसी तरह से ऑयलिंग करके इसको फिर से धूप में रख दोगे। तो ये बस फ़र्स्ट टाइम ही आपने करना होता है। इसके बाद आप लोग इसमें आराम से कुकिंग कर सकते हो। इसके बाद ये रेडी है कुकिंग के लिए। तो इसी तरह से मैंने ढक्कन पे भी ऑयलिंग कर ली थी। अब देखिए इसमें आप लोगों ने कौन सा चमचा यूज़ करना है। इसमें आप लोगों ने या तो सिलिकॉन का या तो आपने लकड़ी का चमचा यूज़ करना है। आप लोगों ने कोई भी स्टील या लोहे का चमचा इसमें यूज़ नहीं करना है, क्योंकि इस तरह से क्या होगा, आपकी हांडी ख़राब हो जाएगी। और ढक्कन पर हम पानी भर कर रखेंगे कुकिंग के दौरान, ताकि ये पानी गर्म हो जाए और अगर हमें खाने में कोई भी पानी चाहिए हो तो हम इसी में से ऐड करते जाएँ, क्योंकि हमें ठंडा पानी नहीं डालना होता। और देखिए इस तरह का स्टैंड भी आप लोग लेकर रख लें तो चूल्हे से हांडी को उतारने के बाद आप लोग स्लैब पर या ठंडी जगह पर ना रखें, इस तरह के स्टैंड के ऊपर रख दिया करें। तो इस तरह आप लोग की हांडी क्रैक नहीं होगी। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को मेरी सारी टिप्स बहुत ही पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।